नमस्ते दोस्तों, मैं हूं कल्याणी और आप सभी का स्वागत करती हूं मेरे चैनल पे। आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूं ब्लीच। एक्चुअली मैं आप लोगों में से 90% लोगों को पता होगा ब्लीच के बारे में। मार्केट में बहुत सारे ब्लीच अवेलेबल हैं जो कि आपकी स्किन को ब्लीच करती है और जो ब्लीच की प्रॉपर्टीज है I think कि आप लोगों को वो भी पता होगी। अगर नहीं पता है तो मैं थोड़ा सा उसे एलेबोरेट कर देती हूँ। जो ब्लीच होती है वो हमारी स्किन को है जो एक से दो से लाइट करती है और आपके स्किन में जो भी डेड स्किन सेल्स वगैरह की प्रॉब्लम है उसे रिड्यूस करती है। तो आज मैं आपको बताऊंगी डीआईवाई ब्लीच, क्योंकि अगर आप मार्केट वाला यूज़ करते हो तो उसमें बहुत सारे केमिकल पिल्स यूज किए जाते हैं जो कि अगर आप रेगुलर यूज़ करते हो तो आपकी स्किन को ख़राब कर सकते हैं, मतलब आपकी जो स्किन है उसे डैमेज कर सकते हैं। तो इसलिए मैं प्रेफर करती हूँ कि मैं अपने स्किन पे नेचुरल ब्लीच यूज करूँ। आज मैं आपको बताऊंगी कि आप किस तरीके से Golden bleach कर सकते हो। Golden bleach करना घर पे कितना आसान है आप लोगों को मैं आज बताऊंगी।
तो इसे बनाने के लिए आपको लेना है चावल। जो चावल आप घर में यूज़ करते हो उसको आपको लेना है दो चम्मच के अप्रॉक्स, क्योंकि जो चावल है वो हमारे स्किन को ब्लीच करने के लिए बहुत ही अच्छा इंग्रेडिएंट है। उसके बाद आपको एक चम्मच लेना है मसूर की दाल। मसूर की दाल में बहुत ही रिच क्वांटिटी में नाइट्रोजन प्रेजेंट होती है जो हमारे स्किन को बहुत अच्छे से पैम्पर करती है। आपने जो चावल और जो दाल लिया था टू रेशियो वन की क्वांटिटी में, उसे आपको रात भर भिगो कर या फिर चार से पाँच घंटे के लिए छोड़ देना है। अब आपको मिक्सचर ग्राइंडर लेना है, जो आपने मिक्सचर बनाया था चावल और आटे का, इसमें आपको ले लेना है। और उसके बाद इसमें आपको कुकुम्बर ऐड करनी है और एक पोटैटो अच्छे से पिल ऑफ करके उसे ऐड कर लीजिए और इसे स्मूथ पेस्ट बना लीजिए। अब जो ये पेस्ट तैयार हो गया है बहुत ही अच्छा है आपकी स्किन के लिए, आपकी स्किन को लाइटन करने के लिए, आपकी स्किन को पैम्पर करने के लिए। लेकिन हम लोग यहाँ पे ब्लीच बनाएंगे तो उसके लिए आपको अपने फेस के अकॉर्डिंग ये वाला जो मिक्सचर है उसे स्टेनर की हेल्प से अच्छे से स्टेन कर लेना है। जब आप इसे स्टेन करोगे तो आपको प्योर जूस मिल जाएगा जो कि कॉम्बिनेशन होगा चावल, दाल और खीरे और जो आलू ऐड किया था उसका। और ये जो कॉम्बिनेशन है आपकी स्किन की सारे प्रॉब्लम को ख़त्म करने के लिए काफ़ी है। जब आप इसे स्टेन करोगे तो आपको एक पल्प मिलेगा। तो ये जो पल्प है उसे आपको फेंकना बिल्कुल नहीं है। इसमें आपको ऐड करना है थोड़ा सा कोकोनट ऑयल। उसके बाद इससे आपको अपने पूरे फेस को स्क्रब कर लेना है। आप बॉडी को भी स्क्रब कर सकते हो क्योंकि ये जो स्क्रबर है आपकी स्किन को बहुत अच्छे से जेंटल स्क्रब करेगी। अब जो आपने जूस अलग किया था उस जूस में आपको ऐड करना है गेहूं का आटा, जिसकी नॉर्मल घर में रोटियां बनती है वो गेहूं का आटा हमारे स्किन को ब्लीच करने के लिए बहुत ही अच्छा इंग्रेडिएंट है। इसकी क्रीम भी आती है जो कि हमारे स्किन को बहुत अच्छे से पैम्पर करती है, मॉइस्चर प्रोवाइड करती है। आपका bleach तैयार हो गया है, लेकिन आप यहाँ पे Golden bleach कर रहे हो तो इसमें आपको ऐड करना है एक चुटकी हल्दी और बस आपको इसे दो से तीन मिनट के लिए मिक्स कर लेना है। आप मार्केट वाला bleach और जो मैंने अभी bleach बताया है उन दोनों को कंपेयर करके देख लेना, दोनों में आपको कोई डिफरेंस नहीं दिखेगा। और रिज़ल्ट की बात करें तो आपको मार्केट वाला से ज़्यादा ये रिज़ल्ट और उससे ज़्यादा आपको बेनिफिट और सिक्योर स्किन प्रोवाइड करेगा। अब ये जो मिक्सचर तैयार हो गया है इसे आपको अपने पूरे फेस में अप्लाई कर लेना है। मार्केट का जो होता है bleach, उसमें क्या होता है कि छोटी सी डिब्बिया होती है जिसे कि आप पूरे फेस पे अप्लाई कर सकते हो, बस ख़त्म। लेकिन इस मिक्सचर को आप अपने पूरे फेस पे, पूरे बॉडी पे भी अप्लाई कर सकते हो। तो अच्छे से एक दो फिंगर की हेल्प से या फिर आपके पास फेशियल ब्रश है उसकी हेल्प से इस bleach को अपने पूरे फेस पे अप्लाई कर लेना। और जो टाइम है वो आपका 30 मिनट है, क्योंकि ये नेचुरल इंग्रेडिएंट है, थोड़ा सा टाइम लेगी, तो 30 मिनट आप इसे रख करके अपने पूरे फेस को वॉश कर लेना। उसके बाद आप रिजल्ट देखोगे तो आप खुद ही चौंक जाओगे। फ्रेंड्स, आप लोग सोच रहे होगे कि इतने सारे बेनिफिट्स इसमें आई कहाँ से, तो पोटैटो आपकी स्किन के डार्कनेस को रिड्यूस करती है, जो आपका चावल है वो आपकी स्किन को bleach करती है, जिसकी वजह से आपकी स्किन है काफ़ी सॉफ्ट फील होगी।
तो मैंने आपको स्टेप बाय स्टेप प्रोसीजर बता दिया है कि किस तरीके से आपको घर पर bleach बनाना है, किस तरीके से अपने फेस पे अप्लाई करना है और कितनी देर इसे आपको अपने फेस पे छोड़ना है ताकि उसका प्रॉपर रिजल्ट मिल सके। ये सारी चीज़ें मैंने आपको बता दी है। लेकिन आपको एक से दो बात और ध्यान देना है, जो कि जब आप bleach करते हो उस टाइम आपको ये बातें ध्यान रखनी है कि जब भी आप अपने फेस को bleach करो तो आप अपने फेस को अच्छे से पहले किसी भी नॉर्मल फेस वॉश से क्लीन कर लो। अगर आपके पास स्क्रबर है तो आप उससे स्क्रब भी कर सकते हो। और जो मैंने अभी वीडियो में बहुत सारी चीज़ें आपको जैसे जैसे बताई वो सारे चीज़ों को फॉलो करोगे तो आपको अच्छा वाला रिजल्ट देखने को मिल सकता है। अगर आप इन सारे स्टेप को फॉलो ना ही ना भी करो तो सिर्फ और सिर्फ इस bleach को बनाकर एक मंथ तक रेगुलर अप्लाई करते हो तो आपकी स्किन में विजुअल चेंजेस देखने को मिल सकती है। तो I hope कि आपको वीडियो बहुत पसंद आया होगा। तो मिलती हूँ आप लोगों के साथ एक और नए बेहतरीन एपिसोड में। तब तक खुद से प्यार करिए, अपना ख्याल रखिए। Thanks for watching video till then, bye bye.